गुरीदिनिंग आप सभी को प्रोविडेंस कोचिंग देरदून के अनलाइन प्लैटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं 2022 में जो जूनियर इंजिनेरिंग की वेकेंसी आईटी वो कैंसल हो चुकी है तो अब जो न्यू आपका पेपर होगा वो आगे आने वाले चार से पांच महिने के अंदर हो जाएगा तो उसी के लिए आपके लिए एक इन्फरमेशन है कि प्रोविरेंस कोचिंग आपके सामने लेके आ रहा है 20 मार्ट से सिविल इंजिनेरिंग का न्यू बैच बैच जो शुरू हो जाएगा वो 20th of March से हो जाएगा जैसे कि आप मेरे पीछे पोस्टर देख सकते हैं आपकी सिविल इंजिनेरिंग की जो फेकल्टी है शिवम सर वो पूरी टेकनिकल क्लासस लेंगे परिक्ष्य का जो पैटर्न है वो क्या रहेगा आपका एक ठेकनिकल सेकशन रहेगा दूसरा जो पेपर होगा आपका वो नॉन टेक का होगा जिसमें आपका 100 Marks का हिंदी होगा और 100 Marks का ही आपका क्या होगा इंग्लिश से्षन होगा ठीके है चलिए थोड़ी सी जानकरी मैं आपको दे देती हूँ कि आपका जो मैं आज discussion करने वाली हूँ वो है आपका कि हिंदी से previous year के जो paper है जो 2022 में हुआ था last exam जो हुआ था इसका उसमें आपका हिंदी का section में किस topic से कितने marks की questions को cover किया गया है तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो हिंदी का section होगा वो आपका cover करेगा 100 marks को और इसकी जो timing रहेगी वो रहेगी आपके पास 2 hours की दो गंडे में आपको 100 questions attempt करने हैं हर question carry करेगा एक number का तो last जो paper हुआ था आपका 2022 में उसको मैंने analyze किया है कि किस topic से आपके कितने questions को cover किया गया है या किस topic से आपके कितने marks को cover किया गया है तो वहाँ अगर हम हंदी की बात करें तो हिंदी का जो section है वो तीन खंडों में विभाजित होता है पहला होता है आपका भाशा का विकास दूसरा होता है आपका व्याकरन खंड और तीसरा होता है आपका रचना खंड तो लास्ट जो पेपर देखा गया वो देखा गया था सिर्फ और सिर्फ व्याकरण खंड से ठीक है तो भाशा का विकास और रचना खंड से वहाँ पे questions नहीं देखे गए थे questions जो 100 questions थे वो आपके total थे व्याकरण खंड से अब व्याकरण खंड जो division होता है वो तीन sections में होता है पहला होता है आपका वर्ण विचार दूसरा होता है शब्द विचार और तीसरा होता है वाक्य विचार पूरी व्याकरण जो है वो तीन खंडों में divided है वर्ण शब्द और वाक्य विचार तो आगे चलके देखते हैं कि किस topic ने कितने questions को, कितने marks को cover किया है तो पहले topic की अगर मैं बात करूँ, वर्ण विचार जो सबसे छोटा topic है, व्याकरन खंड का वर्ण विचार तो यहां से जो questions आपको देखने को मिले थे, 10 questions की संख्या आपको देखने को मिले थी और हर question कितने marks को carry कर रहा है, एक marks को carry कर रहा है तो यहां जो पहला ही chapter है, आपका वर्ण माला का, इससे आपको questions देखने को मिले थे, 10 questions questions बहुत ही basic थे, जैसे द्विगडव एंजिन आपसे वो पूछ रहा था, ठीक है सजातिय स्वरों को वो पूछ रहा था, विजातिय स्वरों को वो पूछ रहा था, पार्शविक स्वर आपसे पूछ सकता है, लुंठिच स्वर आपसे पूछ सकता है तो यह जो पूरा section है, वो कितने marks को cover कर रहा था, आपके 10 marks को cover कर रहा था, ठीक है बढ़ते हैं आपने दूसरे section की तरफ, दूसरा जो section है आपका वो कहता है आपका शब्द विचार से, ठीक है, शब्द विचार में जो आपके आते हैं, वो आता है, आपका संधी आता है, समास आता है, उपसर्ग आता है, और प्रत्य आता है, संधी से जो last time questions देखे गए, व 5 marks आपका समास कैरी कर रहा था, और 5 marks आपका क्या कर रहा था, संधी कैरी कर रहा था, वहीं 4 questions उसमें उपसर्ग से लिये थे, प्रत्य से भी आपके कितने questions देखने को मिले थे, 5 questions हमें देखने को मिले थे, ठीक है, तो ये तो था कि शब्द विचार से कितने topics, ये 4 topics जो थ आपको कितने marks का 15 और 4, 19, 19 marks आपके शब्द विचारने कैरी करे थे, में शब्दों का निर्मान जिन तरीकों से होता है, उनने कितने marks कैरी किया, आपके 19 marks को कैरी किया, फिर आता है आपका शब्दों का वर्गी करण, शब्दों का वर्गी करण में आपके 4 factors होते हैं, उत फॉपत्ति के एधार पर उसने professions आप से पूछे थे, ततसम, तधभव 허ूम को देशज, विदेशज, संकर सब्द, इस तरी के से questions उसने पूछे थे किसी का ततसमर रूफ प्ուछ लिया था, किसी का तधभव यह शब्द देशज है या विदेशी है या संकर है इस टाइब के questions देखने को मिलेते हैं दूसरा रचना के हिसाब से अगर वर्गी करन देखें तो उसने रूड योगिक और योगरूड शब्दों को पूछा था तीसरा विकार के अधार पर विकार के अधार पर दो केटेग पर है आपके अर्थ के अधार पर अगर मैं बात करूँ तो अर्थ के अधार पर जैसे समानारती शब्द होगे विलोम शब्द होगे प्रियाइवाती शब्द होगे तो ये जो पूरा section था आपका तच्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, संकर शब्द, संग्या, यह सब जो पूरा सेक्षन था जिसे हम कहते हैं शब्दों का वर्गी करण जो चार तरीकों से किया जाता है यह पूरा मार्क कर रहा था कितने आपके 20 मार्क्स को ठीक है अब वो examiner के उपर depend करेगा वो संग्या से दो नंबर पूछे या क्रिया विशेशन से दो नंबर ठीक है तो पूरा जो शब्दों का वर्गी करण था उसने केरी किया था आपका सबसे ज्यादा वेटेज कितने मार्क्स का 20 मार्क्स का ठीक है इसमें काफी सारे टॉपिक्स आपके कवर होते हैं लेंग वचन कारक काल यह सब भी शब्दों का वर्गी करण संग्या के ही वि ठीक है फिर वर्तनी से शुद्ध वर्तनी या वर्ण विच्छेद भी सी में अगर मैं लेलू शुद्ध वर्तनी और वर्ण विच्छेद से आपको 9 questions आपको 2022 के पेपर में देखने को मिले विराम चिन से और सिर्फ आपको एक ही question देखने को मिला था ठीक है तो यहां पर मार्स का जो section रहा वो आपका किस से रहा शब्द विचार से ठीक है 49 मार्स का जो section रहा वो आपका रहा शब्द विचार से वर्ण विचार से वर्ण माला से जो section रहा था वर्ण माला से जो question देखने को मिले ते वो मिले ते आपके 10 questions आपको वर्ण माला से देखने को मिले त चलिए, आगे बढ़ते हैं, तीसरी जो इकाई है, तीसरी जो खंड है, व्याकरण का सबसे में खंड, वो क्या कहता है, आपका व्याकरण विचार, तो देख लेते हैं, व्याकरण विचार से आपको कौन-कौन से क्वेशन्स या कितना वेटेज इसने लिया व्याकरण विच लीए कर्या बाकि के आपके तीन तरीके के भेष्थ होते हैं रचना के आधार किर्या के अधार पर भी वह कुशन्स देखने को मिले किर्या के आधार पर फॉशन की कयो नहीं मीले थे 2022 तो यहां इसने मा उसने आपका कैरी किया 5 marks को, ठीक है, मुहावरे, मुहावरे और लोकुप्ति, ठीक है, मुहावरे और लोकुप्ति, जो लर्न करने वाले topics है, इसमें आपको कितना देखने को मिला, 5 रंबर की जो आउसने मुहावरे पूछero, पांच नंबर की उसमें क्या पूछ ली लोगुपती पूछ ले फिर आपको एक सेक्शन देखने को मिला था रिक्तिस्थान वहाँ पर भरने थे सही शब्दों को वहाँ पर आपको चुनना था यह भी किस केटेगरी में आता है आपके वाक्य विचार की ही केटेगरी में आत पूछ सकता है जो उस गद्यान से आपको क्या कर सकता है पूछ सकता है तो यहां आपने क्या देखा 10 marks तो आपका burn माला ने carry करा 49 marks आपके शब्द विचार ने carry करे ठीके और यहाँ पे मैंने आपको अगली slide में पूरा mention किया है कि कौन सा खंड आपके कितने marks को cover कर रहा है ठीके 10 marks आपका burn विचार से हुआ 10 marks आपका burn विचार से हुआ 49 marks आपके किस से हुए शब्द विचार से हुए एक marks का जो सवाल था वो उसने किस से पूछ लिया रचना खंड से ठीके रचना खंड जो तीसरा section है शब्द शक्ति ठीके जो आपका रश छंद और अलंकार को carry करता है उसमें से उसने कितना एक mark का सिर्फ सवाल पूछा था बाकी सारे के सारे 99 questions जो थे वो आपके कहां से थे व्याकरन खंड से सिर्फ एक mark का question था आपका शब्द सक्ति से तो आप क्या कह सकते है 60 और ये रहा आपका 40 और 40 marks आपका कहां से होगा वाक्य से होगा समझ लिए आप लोग उने 40 marks आपका वाक्य खंड 49 marks आपका शब्द विचार और 10 marks का जो section रहा वो आपका रहा वर्ण विचार से ठीक है तो यहां पर आपने देख लिया 100 के 100 questions का analysis कि कौन से topic से सबसे ज़्यादा questions पूछे गए है कौन से topic पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी है किस topic से आप ज़्यादा questions attempt करके अपने score को क्या कर सकते हैं बढ़ा सकते हैं ठीक है तो आपके पास बहुत अच्छी opportunity है फिर से government ने आपको opportunity दीख है कि जिन लोगों का last time exam सही नहीं रहा तो वो आप थोड़ी महनत और कर लें तो जल्द ही exam को निकालने में शक्षम रहेंगे ठीक है तो ध्यान रखेगा providence coaching में जो back शुरू हो रहा है आपका civil engineering का वो होगा 20th of March से इसकी जो timing रहेगी वो रहेगी आपकी 11 बजे से 11 से डेड़ बजे तक आपका technical रहेगा टेकनिकल की सारे subject शीवमसर द्वारा पढ़ाए जाएंगे ठीक है फिर आपको half an hour का break मिलेगा फिर आपके 2 से 2 45 तक हिंदी की class होगी जो मेरे द्वारा ली जाएगी second जो आपकी class होगी वो होगी English grammar की वो शुबमसर लेंगे third जो आपकी class होगी वो होगी daily practice session की means class को पढ़ने की बाद ही आप रोजाना 50 questions को class में ही attempt करेंगे तो यह आप लोगों की habit में हो जाएगा 4 months तक अगर आप daily 50 questions attempt करते हैं तो आप क्योंकि end में जाके तो आपने questions ही करने आपकी जो command हो जाएगी questions में वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी ठीक है तो ध्यान रखेगा providence coaching में 20th of March से आपका civil engineering का batch शुरू होगा batch की timing जो रहेगी वो रहेगी सुभा 11 बचे ठीक है कल मैं आपके सामने previous year के question papers का solution लेके आओंगी हम देखेंगे questions को कैसे attempt करना है ठीक है तो कल इसी time पर हम लोग मिलेंगे कल questions के solution के साथ जो last year का paper था आपके उसके solutions के साथ तो ध्यान रखेगा 20th of March timing रहेगी आपकी 11 बचे course जो होगा वो donor mode में available होगा online भी रहेगा और offline भी रहेगा ठीक है आज के लेट नहीं थेंक्यों